अब इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं अपने नेक्स्ट ओरेटर को यहां पर बुलाओंगा जिनका नाम है खान बुश्रा मुहम्मद नफीस अबलकम यूल इसिलाम इडिक्ड ओरेटर असलाम हु आलाइकुम वर्हमत ल्हें वबरकातु मैं पीस मरसी और बलासिंग अबलाइ सुबाना टाला बी आन अल अल उफ यू इन अल्हम्दा लिल्ही नहमदू वनकसीन वनकस तक्फिर वनाओज बल्ही मिवशिरू लिया अन्फुसिना वमिन सियात यामालिना मैं यहिदि लग फला मुदिल्ला वमैं यजलिल फला हादियला वाष्षदू वन्छंदा वाद लोदव ला शरीक लुणू वन्छा माम्म्ध अब्दू वरसूलू अमा बाद, वहिं लाक्त वादेश फिडताव बल्हड़, वहिं लाक्त वतल्हू वेदित नुर्दा पिए्छ् जRY अन्फुला वतल्ह बिदा, वकुला बिदात जलाला, वकुला जलायत फिन्नार, रब श्रारी, सद्री, वयस्री, अम्री, वह्लु अग्दात मिल लिशानी, यफ्कहू कौौृ। The topic of my talk is on obedience to parents, the story of three men. In the books of hadith, the messenger of Allah is reported to have mentioned a story of three men. One day when they were out walking a sudden heavy storm for them to take shelter in a mountain cave. The lashing rain and strong winds rolled down a huge piece of rock, the stone cave rolling and settle again the mouth of the cave. The mouth of the cave was not very wide, it therefore became blocked and the three men were shut in the cave. They grew wide and began to think to find a way out of that. The present they said to one another, recollect the acts of kindness you have done merrily first. The sake of Allah and call on Allah on their account, perhaps Allah will remove the stone and they can come out. The effect of dua. One of the three men said, Oh Allah, my parents had been very old. I had small children to feed. I used to graze goats and sheep to earn a livelihood to support them. Every day on coming back home, I used to milk the animals and offer it first to my parents before giving anything to my children to eat. But one day, I returned very late in the evening. My parents had gone to sleep. I did not awaken them for fear of disturbing their sleep. I stood near them thinking they might get up to drink it and die midnight. But they did not. The whole night passes thus and I continue standing near them till daybreak. O Allah, if I did this badly to seek your pleasure, make an opening for us so that we may see the sky. Third eat. The second and the third also narrated their good deeds. The stone was removed and they were able to go home safely. The stone was removed by Bushra Khan. I appreciate her and his preparation is very fantastic. मैं अपने ज़ज डॉक्टर अकबर शम्स मदिनी सहाफ से जानना चाहूंगा इस स्पीच के वारे में दो शब्द क्या ना में बेटाब का बुश्रा मुहमद अफीस खान कौन सी स्कूल में पढ़ते हैं किस क्लास में पढ़ते हैं कितनी दिन में आपने तयारी की स्पीच की जैसा कि बुश्रा खान ने बताया कि हमें अपने पैरेंट्स का खास ख्यार लगना चाहिए आई अप्रेशियेट बुश्रा खान आवर नेक्स्ट ओरेटर सुमेला अब्दुलवाहाब नहमदू अनुसली अला रसूली इलकरीम अमाबाद मौतरम सद्र जल्सा जजच साहिबान और सामईन एक्राम अस्सलाम वालेकूम आहमतुलाह वबरकातूम आज की समयफिल में मेरा मौज़े सुखन है आप सलिल्लाहु आलही वसलम का बच्चों के साथ सुलूग साहिबान, एहल मेजान और सामईन एक्राम एक किसान जिस तरह खेटने बीजबोता है इस बीजब को खात पाने देता है और इसकी देखबाल भी करता है तो इसको अल्ला के हुकूम से एक अच्छी फसल हासिल होती है ये फसल इसके जिन्दगी में खुशाली लाती है इस कि लाह ताला ने बाक्चों के जर्य वालिदेन के लिए आजमाईश मुकरा कर डिये कि अगर इन बाच्चों की सh пой टरी तो इस दुन्याओं आखरते में कुशाली बनते है और अगर इनकी तरव्ण साही रंघं से ना हुई तो यही ऑलाद दुनिया दुनिया आखरतें अब वाल बन जाती है सामाई अक्राम आप ऑस्लिटी के जिंदगी सारी दुनिया के लिए एक बहतरी मिजाल है आप सिल्टी को सोसाइटी के लिए वो उम्दा मिजाल है जिसको हम अपनी जिंदगी में अपना कर अपनी दुनिया आखिरत सवाज सकते हैं आप ﷺ की सीरत पाक का मुशायदा करे तो हमें मालूम होता है कि आप ﷺ बच्चों को बहुत चाहते थे एक परतबा आप ﷺ मस्जिद में खुद्बा दे रहे थे कि वहाँ हज़त हसन और हुसान रजियल्लाव ताला अनू चले आए आप ﷺ ने इंबर से उतर कर इनको उठाया और फिर इंबर पर चड़के खुद्बा देने लग गए आप ﷺ अपने नमासों को बोसा देते इनके साथ श्वकत का मामला करते आप ﷺ ने फरमाया मन लायर हम लायू हम जो किसी पर रहम ना करे उस पर रहम नहीं किया जाता आप ﷺ का मामल था कि वो बच्चों को जमा करते इनमें दोड लगवाते इने फने हर्प सिखाते जो आप ﷺ के सामने हाँजिर होता सामाईनिक राम मैं एक जामाई हदीस आप के सामने पेश करना चाहती हूँ इस हदीस में आप सलिल्लाह वाल आप एक छोटे से बच्चे को इतनी अच्छी अच्छी बाते सिखाई क्या हमें से हर कोई अपने बच्चे को ऐसी बाते सिखाएंगे तो यकीना हम वो काम होंगे जो दुनिया वाकरत में फल्ह पा जाएंगे हदरत अब्दिल्ला बिन अब्बास अजिए लिए अन्हों का बयान है के में एक मरतबा रसूल अल्लाह वाले वाले वसल्म की सवारी पर आप सलिल्लाह वाले वसल्म की पीछे बेटा हुआ था तो आप सलिल्लाह वाले वसल्म मुझसे मुझसे मुखादे हुए और कहां ए बच्चे मैं तुम्हे आज नफ़ा बक्षबात ना बता हूँ जिसकी जरी अल्लाह तुम्हे नफ़ा पहुचाएंगा मैंने कहा क्यों नहीं आप सलिल्ला हुआ अलिफ ने फरमाया तू अल्ला की दीन की हिफाद करना अल्ला तेरी हिफाद करेंगा तू अल्ला के हुदूत पार ना करना अल्ला तेरी मदद करेंगा जब भी कुछ मांगना हो तो अल्ला से ही मांगना इस बात पर अच्छी तरह अकीन कर लो कि अगर अल्ला तुम से कुई चीज रोक ले वो तुम्हें हर्गिस नहीं मिलेगी और अगर अल्ला तुम्हे अतक करना चाहे वो तुम से कोई नहीं रोक सकता हर तंगी यह आसानी और आसूद्गी लाती है सुभानला, सामाइन इक्राम ये बच्चों का मरतबा है कि आप ﷺ छोटे से बच्चे को इतनी अच्छे अच्छी बाते सिखाई इस हदीछ उम्बारका से ये भी थाबिद होता है कि आप ﷺ कि बच्चों को बच्चा ही नहीं समझा बलकि थाबिद कर दिया कि दिन को समझने और समझाने की शुरुआत बच्चों से ही करनी चाहिए अल्ला ताला हम सबको आप सलिल्लाहु आलही वस्लम की इस अस्वाय हुसना पर अमल करने वाला बनाए आमीन वाखिरु दामाना अनिल्हम्द लिल्लाहि रबिलालमीन असलाम वालेकुम माशालला बहुत खूब आप कौम के मुस्तक्बिल शुमैला खान अब्दिल वाहिद को सुन रहे थे हम अब अकबर शमस मदनी हफिज हुला से दो शब्द जानना चाहेंगे क्या नाम बेट आपको शुमैला किस कलास में पढ़ती है सिक्स्थ इसकूल अगर हम इसी तर अपने बच्चों की तर्बियत करें तो वो कल दुनिया को इसी तरह दीन की तालीम से रूबरू कराएंगे ये एक नमूना है जो आप इहां पर मुशाइदा कर रहे हैं अब हमारे अगले खतीबह हैं फारिया खान अब्दुल वाहिद मेरे प्यारे साथियों अससलाम वलेकुम मेरे तक्रीर का उन्मान है हमारा आप सलिल्लाege भालियुसें से तालूख आप सलिल्लाege भालियुसें की दाट वो जात है जिसके जिकरों अल्लाम ने बुलन फर gloss फरमाया खुद कुरान में भी अल्ला घ्राइना लकजिकरिक जहां नमाद में हम खड़े होकर अगर अल्ला की हम्दूस ना करते हैं तो बैठकर आप अल्ला वाल इसम पर दरूद बेचते हैं इस सरदमीन में 24 गंटे हर कोशे में जाती है और हर अजान में आप अल्ला वाल इसम का नाम दिया जाता है जानी ऐसा कोई लामान नहीं होता इसमें आप अल्ला वाल इसम का जिकर रहों आप अल्ला वाल इसम का जिकर सिर्फ मुसल्मान ही नहीं इंसाफ, पसंद, गेर, पुछ, जात उतराम से लेते हैं बड़े बड़े मुफकर, फिलास्फर, बड़े बड़े आलिम औ दानिषव, आках से लिलला वाहल उखिछail को बहतरी इनलफाद में एक राजधी द्राइद्प, पेश करते हैं प्रैसि क्या बात है आप सलेल्लाहु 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 आप सलेल्ल दिये जो तुम से तालुग तोड़े तुम उससे तालुग जोड़ो आज से यहाल है कि फेजुक पर हजारों दोस्तों सगी भाई से बोली बंद है इंसान से जाने दीजिए आपने तो जानवरे से भी शवक बरतने कहा कि कुर्बान यह जानवरे साम छूरी को तेस करना मैंन सोते हैं मैंसे नई तर्वते स्टरा असलिला हुआ समत रते हैं गोया बातिल की भैयान अक्साइश में शैतान के जालिम गातों में मैं मีठी नेंदें सोती हूं मौति काली रातों में हिद अपने लहू का पहमाना रक्सा उटा है हाथों में कितने गुनाहों के हाथों दीनी बुनियादे ढ़ाती हूँ कहने को मुसल्मा मैं भी हूँ लेकिन कहते शर्माती हूँ कहने को मुसल्मा मैं भी हूँ लेकिन कहते शर्माती हूँ आज भी वक्त है अगर हैं सही मानों मैं आप सले लिलहा जिसन से तली जोड़ेंगे तो हम आप सले लिलहा जिसन की सिरद दे फायद़ उठाएंगे और फिरस हम और about आएंगे जो इसलाम की पहले पर मुसल्मानों को justement अल्लाह ने दिया था जैसा के अल्लाह ने कुरान मजीद में सुरह आले इमरान की आयत नबर 119 से फर्माया वल्ला तहीनू वल्ला तहजनू वा अन्तुम आलवना इनकुन तुम मूमिनी तर्जुमा ने शिकस्ता ना हो गम ना करो तुम ही गालिब रहूंगे अगर तुम मूमिन हो असलाम वल्यकुन बहुत खूब फारिया खान अब्दुलवाहिद आप सुन रहे थे कि हम किस तरह से भूल चुके हैं वो सारी तालिमाद जो हमें दे के चले गए हमारे नवी अब इस तक्रीर के तालुक से हम आपका ध्यान लेके जाना चाहेंगे अपने जज़ शाफह सनाबिली की दरफ जो बताएंगे कि क्या फील हुआ इस तालुक से माशालला बहुत खूब बटा आपके उमर कितनी है मेरी उमर है छे साल छे साल माशालला बहुत खूब बहुत अच्छे अंदाज में और पूर एतिमादी के साथ आपने पेश किया बहुत अच्छा दिल बाग बाग हो गया किसने तैयरी कराई आपकी मैं अजर मेह करी मेरा पूने करे माशालला बहुत खूब बहुत अच्छा इसी तरह बड़े होकर जब सी खिलेंगी तो लोगों को दावत देंगी इन्शालला है ना बहुत अच्छा लेके खिताबत की सरमस्तियां नन्ने प्यारे खतीबह चले आईए अब हमारे अगले खतीबह हैं इकरा तौसीफ मिया अंसारी असलाम अलेकूं रहुत अल्हाँ सदर जलसा महजिस समाइनी कराम मेरे देनी भाईयों और धरनों मैं आपके सामने एक तक्दीर पेश करने जाती हूँ जिसका उन्वाने कुरान मजीद अल्लाह सुभाना ताला का कला हम हजरत मुहम्मद सल्लाह अल्हाँ सल्लम पर हजरत जिब्लिय असलाथ के जडिये गारी राश्र श्रुआ तेज साल में आयतों का नुजूर मुकंबर सारी सुरे के मजमूर को हम कुरान मजीद कहते हैं इसमें मक्की और मतनी सुरे भी है इसके परने में बड़ी बरकत और शिफा है एक एक हुर्फ पे ददस ने किया है कुरान में तीस सी पारे और एकसा चौदा सुरे है कुरान के सबसे पहली आयत इकरा लाजिल हुए कुरान में नेकी का और पदी से बचने का हुकूम है हराम, हलाल और माबब की इतार और इनसानी जिन्तगी गजाने की रहबड़ी की गई और हम सब मिलके कुरान के सारी तालिमात को अपने जिन्दगी मिला है माशालला बहुत खूब कुरान की तालिमात को अगर हम इसी तर आम करें तो इसी तरह हमारे बच्चे कुरान की तालिमात पर चलकर आपको इसी तरह नजर आएंगे कि पुरी दुनिया को वो सही तालिमात पर लेकर आएंगे अब इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं अपने दूसरे खतीबा को बुलाना चाहूंगा जिनका नाम है अल्वीना तौसीफ मियान सारी आउज बिल्लाही मिन शेताम जीन सद्रेजल सा मौजिस समाइनी करा मेरे दिने भाईयो और बेना मैं आचाप के सामें तक्रीप एक्ष कना चाहतूं जिसका उन्वान है माँ बाप की खिद्वत हमारे रसुल सलल्लाहु आलहियो सल्लम में फर्माया माँ बाप की खिद्मत क ओनना के ना मानो जो काम कहें खुशभी कर उन से अदाब ऑनर मिसआ पास करो उन से जोर से ना बूल उनसे राई जग्रा ना करो ध्यार का नशीयत कर संपसिताए ना करते तुम इनको कभी न शुच मा गरें जन्नत अधार आमीं हम दिलिया में माशा आल्ला बहुत खूब आप सुन रहते हैं अलवीना तौसिफ मिया अंसारी को, कितनी प्यारी जुबान में वो आप से बता रही थी कि अपने ममी पापा को हमें उनका ख्याल लखना चाहिए, उनकी खिदमत करनी चाहिए, हम अपने डॉक्टर शम्स मदनी हफिजहुला से इलतेमास करेंगे कि वो इ अकबाल ने कहा था कि ना हो ना अमीद अकबाल इस कष्टे वीरां से जरा पुरनम हूँ तो मिटी बड़ी जरा खेसे साखी, चोकि मैं एक टीचर हूँ और एक जिन्दए को ऐसे बनाया जाता है, उसका हुनर और उसकी तपिश में महसुस करता हूँ, बहराल जिसने भी त मुस्तक्बल के तरव इसारा करती है, अल्ला इन तमाम बच्चों को मुस्तक्बल का दाई और मुस्तक्बल का अब रहबर बनाएं, यही वो नन्ने सपूत है, जो मुस्तक्बल के रहनुबा होंगे, अगले खतीवा हैं, उमेजा शेख, आज की मेरी तक्रीर का अन्वान है, हमारी जिन्दगी में इबादत की अहमियत, मैंने जिनों और इनसानों को सिर्फ इसलिए पैदा किया ताकि वो मेरी अबादत करें अल्ला हमारा खालिक और मालिक है उसी ने जमी वास्मा और सारी काइनात को तकलीक की और इसी दुनिया की तकलीक के पीछे हमारे खालिक का बस एक ही मकसद है कि हम उसकी अबादत करें हमारी नमाज, हमारा रोजा, हमारी दूआ और हमारी कुर्बानी गर्ज के तमाम की तमाम अबादत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रबुलालमीन के लिए है और हमें अपनी जिन्दगी के जादातर अल्लाह की अबादत में सर्फ करना चाहिए महतरम सामीन इसलाम दुनियादारी से नहीं रोकता इसलाम माल कमाने और अपनी जायस खौईशात को पूरा करने से नहीं रोकता बेशक खूब माल कमाना लेकिन दुनिया को हासिल करने के लिए इस तरह मगन मत हो जाईए कि आखिरत को ही बुला बैठे दुनिया हमारी और आप सब की जरूरत है लेकिन आखिरत हम सब की मन्जिल है मन्जिल को कभी नहीं भूलना अगर दुनिया में मसरूफ रहते हुए अल्ला को याद रखा तो आखिरत में काम्याब होंगे और दुनिया में भी सुकून नसीब होगा इंशालला लिहाज़ा आईए हम अपने मुहासिबा करें कि क्या हम अपने खालिक के इस फर्मान वमा खलकतु जिन्ना वल इंसा इल्ला ल्याब दून पर कितना पूरा उतारते हैं अगर हमारा जवाब हाँ है तो वाकई हम अपने जिन्दगी में इस मकसद को पूरा करने में लगे हुए है और अगर हमारा जवाब नहीं में है तो आईए आज से एहद करें कि हम अपने जिन्दगी यूही बे मकसद नहीं गुजारेंगे बलके अल्लह की अबादत में गुजारेंगे अल्लह ताला से दुआ है अल्लह हमे अपनी अबादत की तौफीक अता फर्माएं आमीन वाखिरु दावाना अनिल्हम्द लिल्ही रबिलालमीन अस्सलाम अलेकुम वर्हमत ल्लाही वर्बरकातु बहुत खूब आप सुन रहतें उमेजा शेक को जो बता रही थी कि हमारी जिन्दगी का एक मकसद होना चाहिए और इसी तरह आई प्लस टीवी का भी एक मकसद है कि आपको ये बताया जाए कि अपने बच्चों की तरबियत किस तरह की जाए किस तरह उन्हें सही राह पर लाया जाए अगर उपने बच्चों को सही तर्वियत नहीं देते हैं, सही रापर नहीं लाते हैं, तो गलत चीजें उन्हें गलत रापर लेके चली जाएंगी आई प्लस की इन कोशिशों के साथ ये प्रोग्राम चल रहा है लोगों की इसलाह करने में आई प्लस टीवी की मदद करें, हमारे यूट्यूब चैनल पर जॉइन बटन जरूर दबाएं